हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
हुकूमत चल रही है और इंशाल्लाह जून में टर्म पूरी करेगी और उसके दो महीने के अंदर इलेक्शन होंगे और डेमोक्रेसी आगे चलती रहेगी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ Asma Shirazi. प्रोग्राम है Faisla Aap Ka, जमहूरियत चलती रहेगी। आज पाकिस्तान ने अपना एजेंडा जो इलेक्शंस का है वो ऑलमोस्ट अनाउंस कर दिया कि जून में बर वक्त जो हुकूमत है वो अपनी मुद्दत पूरी करके अगले दो महीनों के अंदर, जिसकी मुद्दत तीन महीने होती है, वो कह रहे हैं दो महीनों के अंदर अंदर इंतखाबात करवा दिए जाएंगे। ये बनती है सितंबर दो की तारीख या अगस्त का अखीर होगा जिसमें कि इलेक्शंस की तवक्को की जा सकती है। बहरहाल एक मुद्दा जो है वो हल हुआ जो कि बहुत ही अहम मसला था और पीपल्स पार्टी मान गई। बग़ैर कुछ उन्होंने शर्तें रखी हैं, ज़ाहिर है जो आईनी तौर पर वो रख सकते हैं और वो हैं सिर्फ़ और सिर्फ मरदमशुमारी के हवाले से, जिसके ऊपर उनके बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद थे। सारी जमातें पाकिस्तान की एक पेज के ऊपर हैं कि इंतखाबात के लिए हल्का बंदियाँ की जाएँ नए मरदमशुमारी के तहत। अलबत्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक कबल अज़ वक्त इंतखाबात के ऊपर बज़िद है और ज़ाहिर है नहीं होगा जब तक कि हल्का बंदियाँ नहीं होती, और उसकी भी एक डेडलाइन है। अगले पाँच छः महीनों के अंदर इलेक्शन कमीशन को अपना ये काम मुकम्मल करना है। सो क्या बर वक्त कबल अज़ वक्त इंतखाबात का जो मुतालबा है वो दुरुस्त मुतालबा है या गलत मुतालबा, ऊपर ज़रूर बात करेंगे। इससे पहले भी बहुत से भौचाल आने को हैं। मसलन ये कि अभी Imran Khan साहब और जो Jahangir Tareen साहब हैं, आज उनके फ़ैसले Na Ahliयत के हवाले से जो थे असासों के मुतालिक वो Mahfuz किए गए हैं। Jahangir Tareen साहब की जो Na Ahli Case है उसके हवाले से काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स भी हैं, लेकिन ज़ाहिर है जब Faisla आएगा जब भी हम कुछ हतमी बात कर सकते हैं। चीफ जस्टिस साहब ने यह कहा कि Jahangir Tareen ने बराए ऑफशोर कंपनी को भेजी। मैं सिर्फ आपको जो डायलॉग है वो नहीं सुना रही, सिर्फ और सिर्फ जो चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं वो मैं आपको सुनाई दे रही हूँ। Jahangir Tareen के तहरीरी जवाब और ट्रस्ट डीड में तजाद है, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा।
तहरीरी जवाब से अफसोस हुआ और ये इसलिए कि बहुत मर्तबा बात में उनका कहना था कि मामलात बयानात जो हैं वो बदले गए हैं। ये बात बज़ाहिर दुरुस्त लगती है कि Jahangir Tareen के बच्चे अभी ट्रस्ट के बेनिफिशियल नहीं है। बज़ाहिर लगता है कि ऑफशोर कंपनी के बेनिफिशियल मालिक Jahangir Tareen ही है। ये याद रहे कि उन्होंने ये डिक्लेयर कि वो इसके मालिक नहीं है। ऐसा Faisla सुनाएंगे जो सबको काबिल कबूल होगा। ये जुमला या ये रिमार्क्स जो हैं चीफ जस्टिस के, ये काफ़ी अहम और गौर तलब हैं। लेकिन बहरहाल अब जब Faisla होगा जब भी पता चलेगा कि क्या सूरत हाल है। लेकिन ऐसा Faisla सुनाएंगे जो सबको काबिल कबूल होगा। ऐसा कौन सा Faisla हो सकता है जो सबके लिए, इसके ऊपर भी बात करेंगे। Imran Khan साहब की जो Na Ahli Case है उस पर वो कहते हैं कि चीफ जस्टिस साहब के लंदन फ्लैट जाहिर किया गया लेकिन कंपनी कभी डिक्लेयर नहीं की गई, यानी उनके जो कागजात नामजदगी हैं उसमें कंपनी कभी गई। रिटर्निंग अफसर ने मामला नहीं देखा तो क्या अदालत अब कागजात नामजदगी को नहीं देख सकती? कागजात नामजदगी में तनख्वाह को ना बताना गलती है, ये गलत बयानी। सच बोलने का फ़ायदा यह है कि आपको याद नहीं रखना पड़ता कि पहले क्या कहा गया। और ये उस वक्त कहा जब अकरम शेख साहब ने निशानदेही की कि अट्ठारह मरतबा जो है वो तजादात आए और Imran Khan साहब के वकील ने बदला, जिसके बाद ये कहा गया कि कागजात नामजदगी में तनख्वाह को ना बताना गलती है, ये गलत बयानी। और सच बोलने का फ़ायदा ये है कि आपको याद नहीं रखना पड़ता कि पहले क्या कहा गया था। मजमूई तस्वीर सामने रखकर देखना है कि बददयानती हुई या नहीं, ये ना समझा जाए कि Faisla कल आ जाएगा। सो अब इसके बाद मरियम नवाज साहिबा के ट्वीट्स आए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट्स हैं। उन्होंने इसमें कहा कि अदल के जो नए तकाजे हैं वो सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ साहब के लिए हैं और नए सांचे में ढाला जा रहा है। और ये भी कहा नहीं, और क्या जो कोर्ट्स है वो ये नहीं पूछ सकती कि दो साल तक आप गायब क्यों रहे। और ये उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी में जो आज खान साहब हाजिर हुए उसके ऊपर उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि अदालतों को पूछना चाहिए। क्या नून लीग की जो सारी अब तोपों का रुख है वो अदलिया रहेगी? क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ समझौता ज़रूर दिखाई देता है कि तनकीद अपने नैरेटिव को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन सिर्फ एक इदारे के ऊपर, और वो लगता है कि अदलिया है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और फिर जो बाकी सूरत हाल पाकिस्तान की सियासत की बनी हुई है उसके ऊपर भी हमारे साथ बहुत ऑनरेबल पैनल है, मौजूद है हमारे साथ जनाब मुसद्दिक मलिक साहब जो कि वज़ीर आज़म के मुशीर हैं और तर्जुमान हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन करेंगे शफ़क़त महमूद साहब, थोड़ी देर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्पोक्स पर्सन हैं और मरकज़ी सेक्रेटरी। और हमें जनाब सरदार नबील गबोल साहब भी ज्वाइन करें जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा हैं, कई मरतबा एम एन ए मुंतखब हुए हैं, वफाकी वज़ीर रह चुके हैं। आप लोगों का शुक्रिया और हम शफ़क़त साहब का भी इंतज़ार करें, लेकिन गबोल साहब आपसे शुरू करें, आपको क्या लगता है ये जो Imran Khan साहब की Na Ahli Case है ये कितनी अहम डेवलपमेंट है आपके ख्याल में, फैसले का Mahfuz होना और रिमार्क्स का?
देखें
जी
मैंने आपको आप ही के शो में कहा था और आप उसको रिकॉर्ड पुराना निकालती कि मैंने कहा बॉलर भी जाएगा और बैट्समैन भी जाएगा।
हम्म जी बिल्कुल, मुझे याद है। <laughs>
आपके ही शो में कहा था और आपने बड़ा मतलब आपने, लेकिन अब देखना ये है कि देखें अकाउंटेबिलिटी मेरी नज़र में अक्रॉस the board होना चाहिए।
हम्म
आ, हुआ क्या है पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा अकाउंटेबिलिटी एक तरफा हुआ है, जिसके वजह से सूबों में आपस में जो है मैं समझता हूँ कि जो इत्तेहाद होना चाहिए था वो बरकरार नहीं रख सके।
हम्म
कि ये कहने लग गए लोग कि पंजाब का वज़ीर आज़म है तो उसको फांसी नहीं लटकाई गई, फांसी नहीं लगी, और सिंध का वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इसी जुडिशरी ने फांसी पे लटकाया। यही जुडिशरी जो है नवाज़ शरीफ के लिए मुसीबत है, वरना नवाज़ शरीफ जो कभी एक ज़माने में डिक्टेटर्स के नर्सरी में पलने वाला शख्स आज यानी उसकी सोच देखेंगे वो तब्दील हो गया है, वो आ, वो यानी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बातें करता है। या अगर हम डॉन लीक्स के हवाले से देखें, यानी बड़े मूव जो उसने किए हैं वो मैं मैं समझता हूँ कि आ, उन उनकी जो एक सोच है पाकिस्तान के किसी भी इदारे को नुकसान पहुंचाना, चाहे वो फ़ौज हो चाहे चाहे वो हमारी जुडिशरी हो।
सही।
टकराव का जो गवर्नमेंट देखें इस वक्त गवर्नमेंट, आर्मी और जुडिशरी ये आपस में लड़ी हुई एक दूसरे के सामने है और मैं समझता हूँ शाहिद खाकान अब्बासी इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान है इस सूरत हाल से।
अच्छा।
वो चाहते हैं कि बिल्कुल बिल्कुल वो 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 चाहते हैं कि मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ साहब साहब अपनी पॉलिसी तब्दील करें, इस्टेब्लिशमेंट के साथ उसका रवैया दुरुस्त हो जाए और जुडिशरी के साथ उसके रवैया दुरुस्त हो जाए। वो कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसकी कोई सुनी नहीं जा रही
अच्छा, वैसे रवैया तो दुरुस्त हो गया है गबोल साहब, रवैया तो काफी दुरुस्त हो गया, आपने देखा नहीं? और कल बल्कि परवेज रशीद साहब ने एक अहम स्टेटमेंट दिया है कि इतवार से पहले के वाकयात ये फैसला करेंगे कि मियाँ साहब की जो इतवार के जलसे में टोन है वो क्या होगी। ये जुमानी बात है जो उन्होंने की है, लेकिन टोन तो तब्दील हो रही है, अदलिया के खिलाफ ज्यादा लग रहा है इस वक्त मामला।
हो, हो देखे हो नहीं रही है, हो हो नहीं रही है, हो जानी चाहिए, अब तक हो जानी चाहिए, आ, हो नहीं गई है, हो जानी चाहिए क्योंकि ये खतरा है बड़ा।
हो गई है। हम्म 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 अच्छा अच्छा, आपने एक बात की थी कि बॉलर भी जाएगा। देखिए मैं गबोल साहब मैं उस पर भी आती हूँ, लेकिन आपने कहा था बॉलर भी जाएगा, विकेट उड़ेगी, यानी कि जो बॉलिंग कराने वाला है, विकेट उड़ाने वाला, उसकी अपनी विकेट भी उड़ेगी, जो मुझे याद है। शफकत साहब ने ज्वाइन किया है। सर जी, ये जो अब Faisla Mahfuz हुआ है, एक तो मरियम की है कि हमारे लिए अदल के पैमाने कुछ हैं, बाकियों के लिए अदल के पैमाने कुछ है, और दूसरा बॉलर अगर उड़ गया तो क्या होगा?
देखिए, ज़ीरो चांस है उसका, इसलिए कि पहली तो बात, दो तीन चीज़ें बड़ी क्विकली मैं कहूँगा।
अच्छा। हम्म
पहली तो बात यह है कि करप्शन की डेफिनेशन क्या है। करप्शन की डेफिनेशन डेफिनेशन ये है कि आप पब्लिक ऑफिस होल्डर हों और आपने अपना पब्लिक ऑफिस यूज़ अपनी ज़ात को फ़ायदा पहुंचाने के लिए या अपनी ज़ात के लिए, that is number one.
हम्म हम्म ठीक।
ठीक
आसान लफ्जों में जब ये Case था वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थे Imran Khan साहब, एमएनए भी नहीं थे, बनी गाला वाला।
नहीं नहीं थे, एमएनए भी नहीं थे, कुछ भी नहीं थे ना, क्रिकेटर थे, क्रिकेटर थे।
अच्छा,
आज दूसरी बात यह है कि Imran Khan साहब पाकिस्तान बाहर नहीं लेके गए, जो उनकी पूरी जमा पूंजी थी उसको पाकिस्तान में लेके आए हैं।
दुरुस्त बात है।
ठीक है जी।
हम्म मगर ठीक।
तो तीसरी दूसरी बात होगी। तीसरी, उन्होंने अपनी अब ज़ाती जो डीलिंग्स थी, क्योंकि वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं, वो सरकार का कोई पैसा इन्वॉल्व नहीं था, जो उनकी ज़ाती डीलिंग्स थी उन्होंने सारी की सारी वहाँ पे पेश कर दी, बल्कि सो मच सो कि कैरी पैकर ऑर्गेनाइजेशन जो अब एग्जिस्ट ही नहीं करती, यानी कि कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसी होती है ना,
हम्म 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 उसके कॉन्ट्रैक्ट्स भी उन्होंने दिए।
उन्होंने वो भी दे दी है,
हम्म लेकिन लेकिन मैंने मैं, मैंने जो मगर बीच में डाला है शफकत साहब, वो ये है कि एक लाख पैंसठ हजार पाउंड जो थे वो फ्लैट की खरीदारी और कंपनी, और खास करके आज चीफ जस्टिस ने कहा कि ये कंपनी तो रजिस्टर ही नहीं थी, डिक्लेयर नहीं की गई।
ट्रेल दे दी।
लंदन का फ्लैट जो जाहिर किया गया लेकिन कंपनी डिक्लेयर नहीं की गई, वो खुफिया रखी गई। ऑफशोर कंपनी, ऑफशोर कंपनी ये याद रखिएगा।
देखिए बात यह है, देखिए देखिए बात यह है कि हम सेकंड गेस नहीं कर सकते कि जी लीगल क्या होगा, लेकिन मैंने ना ये करप्शन है, ना पाकिस्तान से बाहर पैसा मनी लॉन्ड्रिंग करके लूट मार करके गया, पैसा पाकिस्तान से बाहर से अंदर लाया गया, और ज़ाती पैसा जो जो फ्लैट उन्होंने ख़रीदा उन्होंने उससे डबल इनकम शो कर दी है, जो फ्लैट ख़रीदा उसकी डबल इनकम शो कर दी है।
हम्म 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 और ठीक है, लेकिन मिस डिक्लेरेशन तो हो सकता है ना, जो कि कहा भी क्या उन्होंने उन्होंने कहा जी हम ये तो नईम बुखारी साहब ने कहा है।
जहां तक मिस देखें, होने को तो होने को तो बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन इसमें कोई मिस डिक्लेरेशन नहीं है, सारी चीजें उन्होंने पेश कर दी है, सारी के सारी पूरी ट्रेल दे दी है।
हम्म ठीक।
और और ये याद रखा जाए कि ये प्राइवेट ट्रांजैक्शंस थी, वो सारी के सारी उन्होंने दे दी हैं।
हम्म अच्छा,
जो डिफरेंस बाकी केसेस का है, ये तो लोग पब्लिक ऑफिस होल्डर थे और ये पैसे पाकिस्तान से बाहर लेके जदा जदाते लेके गए, बनाई है उन्होंने।
हाँ ठीक, ठीक हो गया। लेकिन लेकिन डॉक्टर साहब, आप मरियम साहिबा ज़ाहिर है आपकी अब पार्टी की एक कारकुन है, वज़ीर आज़म की साहबजादी हैं, उन्होंने जो जिस तरह का,
कारकुन ना कहें, लीडर कहें इनकी।
हम तो कारकुन ही समझेंगे क्योंकि जब तक उनके पास भी कोई पब्लिक ऑफिस नहीं होता हम नहीं कहेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, क्या उनकी जो तनकीद है वो बिल्कुल दुरुस्त है? वो कहती हैं अदल का हमारे लिए कहाँ कहाँ अदल का पैमाना आपके नज़दीक बदला है?
पहली बात तो ये कि मैं अपने दोस्त का दिल खुश कर दूं, मैं उनको कहता हूं कि पार्टी की लीडर हैं, इसमें किसी और को कहने की ज़रूरत नहीं है।
सही।
और दूसरी बात यह है कि जो इंसाफ का का वो जो बना होता है बुत, उसकी आंख के ऊपर पट्टी बंधी होती है। पट्टी इसलिए बंधी होती है कि जो इंसाफ का क्राइटेरिया इस्तेमाल किया गया मरतबा, चाहे वो भुट्टो साहब की फांसी हो, चाहे वो डिसक्वालिफिकेशन हो नवाज शरीफ साहब की, चाहे वो हेलीकॉप्टर Case हो, चाहे वो कोई और Case हो जिसके अंदर सज़ाएं दी गई हैं, वही पैमाना जो है दोबारा से इस्तेमाल होना चाहिए दीगर अशखास के लिए। जो नवाज शरीफ साहब को इस वक्त जो उनको बरतरफ किया गया, वो इस बुनियाद पे नहीं किया गया कि करप्शन तय हो गई, वो इस बुनियाद पे किया गया कि वो इकामा जो उन्होंने अपने डिक्लेरेशन के साथ लगाया हुआ था, उस इकामा के अंदर दस हज़ार दरम या तीन लाख रुपए की रकम लिखी हुई थी। तो अदालत ने कहा आप ले सकते थे, हो सकता है आपने ना ली हो, लेकिन क्योंकि आप ले सकते थे इस वजह से आपने वो डिक्लेयर नहीं की, हम आपको डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। ये हुई है बात अदालत के अंदर। अब आप देखें कि Imran Khan साहब ने डिक्लेयर किया, नियाजी सर्विसेज नहीं डिक्लेयर की। ये कैरी पैकर्स जिनका ये जिक्र कर रहे हैं, कैरी पैकर्स के बाद उसके नियाजी सर्विसेज में फ्लैट की खरीदारी के बाद जो लाखों पाउंड आते रहे हैं वो डिक्लेयर नहीं किए। जो मनी ट्रेल यहाँ पे उन्होंने अपने दी है, वो मनी ट्रेल के अंदर आखिरी वक्त तक कभी सवा लाख पाउंड का झोल रह गया, कभी सत्तर हज़ार पाउंड का झोल रह गया, पांच मरतबा बदला गया कि नहीं वो इस तरह नहीं, ये वाली ईमेल, ये वाली वगैरह वगैरह, वो भी नहीं दे पाए। जो उन्होंने अपना डिक्लेयर किया लंदन वाला फ्लैट, वो किस स्कीम के तहत किया?
सही,
छुपे हुए असासों को डिक्लेयर करने की स्कीम जो दी गई थी उसमें डिक्लेयर किया, जो उस वक्त की हुकूमत ने इंट्रोड्यूस की थी कि आप छुपे हुए असासे अपने डिक्लेयर कर दें, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा, उसमें डिक्लेयर किया ताकि अवाम को पता चले छुपे हुए असासे किस किस के थे और किस किस ने कब कब डिक्लेयर किए।
जो उस वक्त की हुकूमत ने इंट्रोड्यूस कराई थी।
अब जरा इनको छोड़ दीजिए कि इन्होंने क्या डिक्लेरेशन की। मुशर्रफ साहब के दरमियान में जो इन्होंने इलेक्शन लड़ा उसमें क्या क्या डिक्लेरेशन की और क्या क्या नहीं की वो भी सामने आ गई। अब जरा दूसरी तरफ आते हैं, Jahangir Tareen साहब का मुकदमा, उसके अंदर उन्होंने इनसाइड ट्रेडिंग नहीं जरा मैं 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 जरा
मैं उस पर आती हूँ, मैं सिर्फ इस, इसको मुकम्मल मुकम्मल मैं इसी की तकाबली ताकि लोग कंफ्यूज ना ना हो।
जी
वो ये कह रहे हैं कि वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थे, उन्होंने करप्शन नहीं किया।
दूसरी बात, एक मिनट एक मिनट, आप, आप मेरी बारी भी सुन लेना ना।
जो नहीं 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 पहली बात नहीं मेरी मेरी बारी अभी खत्म नहीं हुई, ऐसे नहीं नहीं आप बाद में दीजिएगा ना।
आपने इन्होंने कुछ चीजें कही है, मैं उसका जवाब तो दूं।
पहली बात तो यह है कि उन्होंने मिस डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स यानी इकामा पे प्राइम मिनिस्टर को, ये अवाम को पता होना चाहिए तो अभी नैब फैसला करेगी कि करप्शन हुई या नहीं हुई जब वो पब्लिक ऑफिसर थे, उसका तो फैसला अभी सामने नहीं आया। फैसला तो यह सामने आया है कि आपका एक एसेट जो है, जो दस हजार दरम तीन लाख रुपया जो आपने नहीं लिया
अच्छा, मुझे
ठीक जी
या ले सकते थे, नहीं मेरी बात अभी खत्म होने दें।
इजाजत दीजिए।
जी सर,
जब गलत जब जब
आप आप क्या आपने सिंगल प्रोग्राम करना है तो मुझे ना
आपने बड़ा इंपॉर्टेंट
जब
बुलाया करें, इनको लिया करें
पॉइंट और बड़ा वैलिड पॉइंट रेज
चलिए
प्रोग्राम।
एक एक करके कर लेंगे ना फिर गबोल साहब।
चले चले चले,
जी सर आप बता दें।
देखें देखें बात यह है, क्या मुवाजना है कि एक शख्स जो प्रोफेशनल क्रिकेटर है वो एक फ्लैट खरीदता है, उसके बेच के पाकिस्तान में पैसे ला के यहाँ पे अपनी एक तरफ अरबों रुपए की जताते हैं बाहर, अरबों रुपए की, जिसको कोई डिनाई नहीं करता, एडमिट करते हैं हमारी, और कोर्ट के बार बार कहने पे कि कुछ तो बता दो जो उनके पास कुछ,
हम्म सर, लेकिन अदर देन that चोरी तो चोरी होती है, भले दो रुपए की
मगर
एक मिनट एक
हो भले
मगर मगर
मिनट, और court,
दस रुपए की हो,
उस पर तो उनको
Supreme Court of
हम ये नहीं
डिस्क्वालीफाई नहीं किया,
Pakistan,
कह रहे ये चोरी है, ठीक है,
उस पर तो डिस्क्वालीफाई नहीं किया।
Supreme Court of Pakistan कहता है
हाँ
आप इस बात को तो उठाएं ना
ना सादिक है ना,
हाँ
कि डिस्क्वालीफाई किस बात पे किया है।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहता है ना सादिक है ना झूठा है, झूठ बोलता है,
हाँ,
चलें, आप इस तरह की जबान
ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ
नहीं
इस्तेमाल करना चाहते
पाकिस्तान कहता है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए
मैं नहीं कह रहा,
हैं तो करते रहें,
ठीक ठीक ठीक,
मैं
कहते रहें,
लेकिन लेकिन शफकत साहब, शफकत साहब मसला ये कि उन्होंने वो
कह रहा हूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, अगर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नहीं मानते इसका मतलब आप आइन को नहीं मानते,
नहीं, मगर अगर मिस डिक्लेयर, अच्छा मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ, मैं ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक के बाद बात करते हैं सैर हासिल, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए हैं।
और अगर आप आइन को नहीं मानते तो वो तो आर्टिकल सिक्स है।
वो तो ठीक है, वो तो आइन को <laughs> ओके, छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे इस मौजू पे, हमारे साथ रहिएगा।
लगवाए ना आज।
Welcome back नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और बड़ी गर्मा गर्म किस्म की बहस है, Faisla तो बाद में आएगा और हम कोई Faisla नहीं सुना रहे, हम सिर्फ जो रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस साहब के और जो Faisla Mahfuz हुआ है उसके ऊपर। गबोल साहब, मरियम बीबी ने बहुत सख्त रिमार्क्स दिए हैं और वो ये कहती हैं कि अदल के पैमाने भी अलग हो गए और हमारे लिए जल्दबाजी भी बहुत थी, अब कोई जल्दबाजी भी नहीं है। उनके शिकवे आपको दुरुस्त लग रहे हैं या आपके ख्याल में अब चूंकि रुख सारा तोपों का अदलिया की तरफ है लिहाजा ये चलेगा?
देखें, आप कह रही हैं ना कि अब इनके स्टेटमेंट से, नून वालों के स्टेटमेंट से लग रहा है कि ये काफ़ी जो डैमेज है उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये डैमेज को और बढ़ाते जा रहे हैं। अदलिया जुडिशरी के साथ हेड ऑन कोलिशन पे आ, ये तो उनकी वही हालत हो गई है जो कंदील बलोच मर्डर Case में मुफ्ती अब्दुल कवी का हाल हुआ था कि एक सेल्फी इतनी महंगी पड़ गई, तो नवाज शरीफ को भी जो है ना ये एडवाइस बड़ी महंगी पड़, शो मत करना।
हम्म
तो मैं समझता हूँ कि ये मामूली बात नहीं है अकामा शो नहीं करना।
हम्म
ये जो कह रहे हैं ना हमारे हुए हैं, ये कह रहे हैं कि अकामे पे निकाला है, करप्शन पे नहीं निकाला है। तो मेरे भाई अकामे पे आप, अकामा आपको मिलता ही इसी लिए क्योंकि आपने वहाँ पर इन्वेस्टमेंट की है, एक आपने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, वहाँ पर आपने पैसे डाले उस कंपनी में, वो आपने शो नहीं किए, वो पैसे शो नहीं किए हैं।
हम्म
और मनी लॉन्ड्रिंग का Case है ये, अकामे का Case नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जो ट्वीट है, पहले भी क्रिएट मरियम साहिबा ने करवाई है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब क्यों सियासी जो है शहीद बनना चाहते हैं, क्यों चाहते हैं कि
नहीं मगर गबोल साहब वो करें, वो क्या करें, उनको अपने वोटर को कुछ तो बताना है ना, वो ये तो नहीं क्या हुआ वो सब इल्जामात दुरुस्त है और उन्होंने कबूल कर लिए। एज अ पॉलिटिकल लीडर तो उनकी स्ट्रेटजी, उनका नैरेटिव यही बनेगा।
देखें आप
सुप्रीम कोर्ट को अटैक करें।
हमने कबूल किया भुट्टो साहब की फांसी को, हमने कबूल किया।
हम्म ठीक है, वो वो नहीं करना चाहिए। हाँ।
हमने 12 साल आसिफ अली जरदारी जेल में थे, Case उनके ऊपर साबित नहीं हुआ, हमने देखें आपको सियासत के अंदर बहुत बर्दाश्त आपको कर रखना पड़ता है, और अगर आप समझती हैं कि आपके साथ जुडिशरी ना इंसाफी कर रही है तो जुडिशरी यानी आपके पास एक कोर्ट तो नहीं है, आप अपील में जाएं, आप सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकती, आप कोई और Case बना के आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं, आप पंजाब हाई कोर्ट में जाएं।
हम्म हाँ। हम्म नहीं तो गबोल साहब यही तो यही तो वो कह रहे हैं कि अगर आप आपने सब कुछ कबूल कर लिया तो पीपल्स पार्टी के साथ फिर हो क्या रहा है, ये भी तो देखे ना। पीपल्स पार्टी भी तो सिर्फ सिंध तक महदूद हो गई, कहीं और तो पार्टी नजर नहीं आती आप।
नहीं नहीं नहीं, सिंध तक देखें, मुझे आप एक बात बताएं कि जो लोग ये समझते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध तक महदूद हो गई है, मैं उनको ये बता दूं कि आपका मुकाबला किस किस के है, पीपल्स पार्टी किस है।
हम्म
यानी देखें जो पैंसठ सत्तर साल के सियासतदान हैं वो उनके लिए 2018 का ही इलेक्शन है, फ्यूचर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है।
ठीक।
चले हम नहीं कहते हैं कि 2018 में जो है बिलावल प्राइम मिनिस्टर बनेगा, लेकिन आप फ्यूचर देखें, किसी को तो जगह लेनी है ना, वो वैक्यूम जो फिल करना है वो कौन फिल करेगा?
हम्म अच्छा चले, मैं मैं सही है। अच्छा ये ये ठीक गबोल साहब कह रहे हैं पीपल्स पार्टी का फ्यूचर है और किसी का नहीं है, इसीलिए शायद आपकी जमात के खिलाफ एमएमए भी बन रहे, इत्तेहाद है वो भी शेप अप हो रहे हैं मुख्तलिफ पार्टियों के खिलाफ, मैं सिर्फ एक पार्टी की बात नहीं कर रही हूँ। तो ये इलेक्शन से पहले, अब तो इलेक्शन का खैर मामला भी तय हो गया, आप खुश हैं इस पे?
देखिए देखिए इलेक्शन से पहले आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आई, नॉर्मली नज़र नहीं आती।
हम्म
इत्तेहाद भी बनेंगे, बातें भी होंगी कि वो उससे मिल रहा है, वो उससे मिल रहा है।
धरने भी हो सकते हैं, धरने एक तो हो रहा है, एक और, और भी
नहीं, धरने का धरना पता नहीं। देखिए हमारा तो हमारी तो हमारी तो ख्वाहिश ये है, हम तो बड़ी जल्दी इलेक्शन चाहते हैं, इसलिए हम उसकी रीज़न बताता हूँ।
धरना थ्री तो नहीं होगा। हम्म हम्म क्यों चाहते हैं आप?
उसकी रीज़न ये है नॉन एग्जिस्टेंट है।
वो कैसे?
वो ये धरने की आपने मिसाल दी, ये यही मिसाल ले लें आप कि पंद्रह दिन से वो धरना चल रहा है और सारे दोनों शहरों के लोग बेचारे ख्वार हो गए हैं, लेकिन हुकूमत नज़र नहीं आती कहीं पे।
हम्म हम्म इसका मतलब है कि फौरन इलेक्शन करा दिया जाए, वो तो फिर 2014 में ही हो जाना चाहिए।
नहीं सुना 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 ज़रा सुना ज़रा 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 एक मिनट ज़रा एक मिनट थोड़ा।
जी सर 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 सर।
उसके बाद इकॉनमी की जो हालत है, इतनी नागुफ्ता बे हालत इकॉनमी की कभी नहीं थी जितनी आज है।
हम्म
एक्सपोर्ट्स आपकी गिर रही हैं, टेक्सटाइल मिलें बंद हो रही हैं, बुरी हालत है और मतलब है कि कोई कोई हाल नहीं है मुल्क का इकॉनमी की।
हम्म वो तो खैर आज नाकाबिले जमानत।
उसके बाद उसके बाद गवर्नेंस की, सो ओवरऑल जो जिस वक्त जमहूरी जमहूरियतों में जब एक गवर्नमेंट जो है वो उसका एक मैंडेट कमज़ोर पड़ जाता है या उसका परफॉर्मेंस गिर पड़ती है, तो ये डिमांड करना कि अर्ली इलेक्शन हो, ये बिल्कुल जमहूरी डिमांड है।
हम्म हम्म
और बहुत सारे मुल्कों में मैंने डेढ़ दो साल में इलेक्शन करा दिया, तो इलेक्शन करा, हम तो इलेक्शन चाहते हैं।
बना दिया। डॉक्टर साहब क्या हर्ज है वैसे अगर पी, पी, पीटीआई अभी तक बजिद है कि ये इलेक्शन कबल अज वक्त होना चाहिए।
और आखिरी बात, अगर, अगर और आखिरी बात, लेकिन अगर अगर किसी वजह से नहीं होता तो हर सूरत टाइम पे इलेक्शन होना चाहिए।
हम्म टाइम पे तो वो फैसला हो गया मेरा ख्याल है।
देखिए, पहली बात तो ये है कि साढ़े चार महीने इन्होंने धरना दिया, उस ये थे, यानी इनको पंद्रह दिन का धरना खटक रहा है और अवाम की मुश्किलात जो इनको अब नज़र आ रही हैं, जब साढ़े चार महीने ये यहाँ पे आके जब इन्होंने कब्ज़ा किया असेंबली के ऊपर, जब दीवारें तोड़ी, जब तीन दिन चार दिन सेक्रेटेरिएट बंद किया, जब पीटीवी के ऊपर हमला किया, उस वक्त इनको कुछ नज़र नहीं आया।
हमने फैज़ाबाद तो नहीं बंद किया हुआ था,
उस वक्त तो इनका ये जमहूरी हक था। और आज अगर पंद्रह दिन के लिए कोई और प्रोटेस्ट कर रहा है और हुकूमत उसी तरह जिस तरह इनको डील कर रही थी, इनसे बातचीत कर रही थी कि आप ये ना करें, हमला आवरी ना करें, ज़रूर अपना जो जो जमहूरी हक है उसको नहीं, मैं उसकी बात तो नहीं कर रहा।
तो आज पेश हो गए खान साहब, देखे चार मुकदमों में।
अब आप अगर नहीं, आप तब्दील कर रही हैं ना, मैं तो उनकी बात का जवाब दे रहा
वैसे मैं कह रही हूँ कि पेश तो हो गए तीन साल के बाद, तीन साल के बाद। नहीं ठीक, मैं
आप
हूँ,
वैसे उसी की बात कर रही हूँ।
इनको प्रॉब्लम करें,
हाँ
मैं तो उनके जवाब दे रहा हूँ उनकी बात का कि साढ़े चार महीने के बाद आज इनको याद आया कि पंद्रह दिन से एक धरना हो रहा है और उसकी की मुश्किलात जो हैं, जब सुप्रीम कोर्ट के जज भी पीछे से जाते थे, असेंबली के मेंबरान भी जाते थे, सेक्रेटेरिएट भी बंद था, उस वक्त इनको कोई मुश्किलात जो हैं वो नज़र नहीं आई। एक बड़ी अजीब ताज्जुब की बात है। दूसरी बात यह है कि आइन और कानून जो है उसने एक तरीका, अगर आप समझते हैं कि हुकूमत ख़त्म हो गई तो आप जाके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर दें, और अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो फिर बात दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
हाँ वो खुद
यहाँ पे बाहर दूर से बैठकर ये तमाम गुफ्तगू करने के हमारे ख्याल में आप मुल्क जो है वो डूब रहा है, भाई आपके ख्याल आपके ख्याल से क्या होता है?
डूब रहा है। इकोनॉमी के बारे में बात करें,
अरे मैं कर रहा हूँ इकोनॉमी की बात, आप
नहीं, वजीर खजाना खुद वो उनके वारंट आ गए हैं, वो गायब हो गए हैं, वो मुल्क कैसे चल रहा है वैसे डॉक्टर साहब?
वज़ीर खजाना गायब है, गायब हो गया, उसको सीसीआई से भी हटा दिया
बिल्कुल
हाँ
गया,
सीसीआई से हटा दिए क्योंकि उनकी तबीयत इस वक्त ख़राब है और इस वजह से भाई अगर नहीं उनकी तबीयत बहाल होगी तो कुछ ना कुछ वो करेंगे या आएंगे यहाँ पर।
तो रिजाइन करे।
मगर ये फैसला जो है ये तो वज़ीर आज़म का फैसला, की हुकूमत का फैसला तो नहीं है।
हाँ।
किसने वज़ीर लगना है ये फैसला अगर अवाम ने इनको मैंडेट दिया होता, ये वोट लेकर आते, जीते होते, तो ये आकर फैसला करते।
ठीक, लेकिन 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 कुछ मॉरल मोरालिटी के ऊपर क्वेश्चंस तो उठते हैं ना सर।
मोरालिटी के ऊपर तो हम कई सवाल आपने उठाए, के ऊपर इल्ज़ामात लगे, जब इनके अपने जो जर्नैल हैं एहतसाब कमीशन के, उन्होंने कहा हथकड़ी के सिरे जाते हैं चीफ मिनिस्टर साहब तक, तो तब क्यों नहीं उन्होंने रिजाइन दिया?
अच्छा, मैं मैं बिल्कुल, मुझे एक क्विक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, मैं वापस आती हूँ फ़ौरन, इसके ऊपर ज़रूर हम बात करेंगे कि इस वक्त जो सियासी अफरा तफरी है इसका नतीजा क्या निकल सकता है, और फिर आ, तलवार लटक रही है अभी तक Na Ahli की आपके ऊपर भी ब्रेक के बाद। Welcome back नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो एक सियासी अफरा तफरी है और मुख्तलिफ़ जगहों से मुख्तलिफ़ चीज़ें हो रही हैं, ये नाअहलियत वगैरह जो भी होगा, खुदा न खास्ता पाकिस्तान के सियासतदानों पे ये तलवार लटकती रहेगी। हम यही बात कर रहे थे ब्रेक से पहले भी, डॉक्टर साहब का ये कहना था शफ़क़त साहब के जो भी मामला है जिस तरह का भी है, अभी खैर खान साहब भी कहीं कह रहे हैं कि अगर कुछ ऐसा हुआ तो वो खुद ही चले जाएंगे, वो अगर कुछ जाली निकलता है, दस्तावेज जाली निकलती है, लेकिन ऐसे मामला है कि पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान के सियासतदानों पे सवालात बढ़ते चले जा रहे हैं।
तो जो खान साहब ने जो बात की है वो बड़ी बड़ी अच्छी बात है, उसको बल्कि सोचना चाहिए कि वो क्यों कह रहे हैं ये कि इन पे Faisla आया नवाज शरीफ के ऊपर तो शुरू हुए इस्लामाबाद से लाहौर तक एक रोना धोना, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। अब तक बमबारी जारी है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। अब आज मरियम बीबी जो है उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट के बारे में बातें, मतलब है कि ये कोई कोई तरीका है कि आप पाकिस्तान के जो आइनी अदारे हैं, अगर Faisla आपके हक में नहीं आता, इससे पहले देखें आपने क्या किया, पंद्रह बीस साल आपने बैंकों को पता नहीं क्या लूट मार की, कोई कोई बेशुमार आपने अपना रीशेड्यूलिंग कराई, पता नहीं क्या कुछ किया, और बल्कि टेप है कि आप जजों को फ़ोन कर रहे हैं कि ये Faisla इसके हक में कर दो। एहतसाबुर रहमान मकसद पॉइंट का नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि करेक्ट करते हैं अपने आप को, ये करेक्ट कर रहे हैं अपने आप को कि सुप्रीम कोर्ट कहा कि ये नासादिक है ना ये अमीन है, और सुबह से लेकर शाम करेक्ट किया अपने आप को।
लेकिन लेकिन शफकत साहब, पॉलिटिकली लोग करेक्ट करते हैं ना खुद को, हो गया ना, हाँ हम्म,
आज से पंद्रह सोलह साल पहले इन्होंने हमला, फिजिकल हमला किया था सुप्रीम कोर्ट, अब इस वक्त हमला कर, यानी कि हो तो बहुत अच्छा है। तो Imran Khan साहब ने जो बात की है वो उनका मतलब ये है कि अगर खुदा ना खास्ता, मैं समझता हूँ ज़ीरो चांस है, अगर बिल्कुल तस्लीम करें,
तो वो तस्लीम कर लेंगे, और Jahangir Tareen साहब पे भी होता है तो वो भी तस्लीम कर लेंगे।
मेरा ख्याल है कि Jahangir Tareen भी करेंगे।
उनके खिलाफ तो काफ़ी, हमें नहीं पता Faisla क्या होगा, लेकिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग उनके खिलाफ रिमार्क्स आए हैं। मसलन उनका ये कहना है कि उन्होंने बराह रास्त ऑफशोर कंपनी को रकम भेजी ट्रस्टीड में और उनके जवाब में तजाद है अट्ठारह मरतबा।
देखिए मेरी Jahangir Tareen से बात हुई है,
ठीक, मैं मैं ये नहीं कह रही कि वो वो अपना मौकफ दे रहे हैं, वो अपना मौकफ दे रहे हैं बिल्कुल, मैं उनकी बात कर रही हूँ जो चीफ जस्टिस ने कहा है।
हाँ।
तो सर सवाल तो अपनी जगह पे मौजूद है ना कि जो क्राइटेरिया इनके लिए उनके लिए भी, फिर वो ये कहती है हमारे लिए जल्दी बहुत थी, यहाँ कोई जल्दी नजर नहीं आ रही।
मैं ये कह मैं ये कह रहा हूँ कि पहली तो बात है कि जल्दी वाली बात, कितनी देर ट्रायल चली जी?
हम्म, सवा साल तकरीबन, सवा साल।
सवा साल, सवा साल थोड़ा अरसा होता है।
हम्म
दूसरी बात यह है कि मेरा ख्याल है कि मैं Imran Khan साहब और Jahangir Tareen साहब की बिहाफ पे भी ये कह सकता हूँ, हम अदारों को बुरा भला नहीं देंगे, उनको सुबह शाम नहीं करेंगे।
हम्म, लेकिन पार्लियामेंट पे हमला तो आपने भी किया,
भाई पार्लियामेंट पे हमला हमने नहीं किया, वो किसी और ने किया था, वो जो वहाँ पे और लोग बैठे थे, हमने हमला नहीं किया था।
किसने किया था? कजन्स। तो आपको उसी दिन कजन मैरिज छोड़ देनी चाहिए थी।
लेकिन नहीं, लेकिन लेकिन देखिए बात यह है, बात यह है कि हम वहाँ पे मौजूद थे।
सर कुछ चीजों का जवाब तो देना पड़ेगा ना पीटीआई को भी, माजी की चीजों की बात हो रही है।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ आपको, मैं आप आप कि ये कोई इक्वलेंस है कि आप ये जो बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में, जिस तरह मरियम साहबा लगी हुई हैं, सुबह से लेकर शाम, इसका मतलब है इस किस्म की जुबान और लब लहजा ये ठीक है।
हम्म, हाँ, इस तरह की जुबान और लबो लहजा बिल्कुल। ये वैसे डॉक्टर साहब क्यों इसकी जरूरत पेश आ रही है इस चीज की?
ये अदालत के मुतल्लिक जो कहा था Imran Khan साहब ने, जिस पे तौहीन अदालत का मुकदमा इनके ऊपर हुआ, जिसके ऊपर इन्होंने जाके माफ़ी मांगी, जिसके ऊपर इन्होंने कहा मैंने माफ़ी नहीं मांगी, जिसके बाद इन्होंने फिर दोबारा माफ़ी मांगी, जिसके बाद फिर जो स्पोक्समैन हैं इनके पार्टी के उन्होंने कहा उन्होंने असल में माफ़ी नहीं मांगी, तो वो उन्होंने क्या कहा था अदालत के मुतल्लिक ज़रा याद करवाइए, जिसके ऊपर तौहीन अदालत का मुकदमा हुआ था। इनको हक हासिल है कि ये अदालत के परखच्चे जब मर्जी उड़ा दें, जो मर्जी ज़बान इस्तेमाल करें, लेकिन अगर कोई और जो है वो अदालत के फैसले को ये कहता है कि जमाली साहब का बेंच, फिर खोसा साहब का बेंच, फिर तीन रुकनी बेंच, फिर जे, फिर व्हाट्सएप की कॉल्स, फिर तरीक़ाकार जो उनका था, फिर फैसला, फिर नैब का Case, नैब के तरीक़ाकार से मावरा, यानी पूरे मुल्क के लिए नैब का एक तरीक़ाकार है, लेकिन ये तरीक़ाकार नहीं अपनाया जाएगा। अगर ये तमाम चीज़ें होती हैं और आप एतराज़ उठाते हैं तो क्यों उठाते हैं, क्यों ना उठाएं?
हम्म
आप आज कैमरे के अंदर देखकर ये कह सकती हैं कि भुट्टो साहब की फांसी से आप मुत्तफिक हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था।
खुदा का वास्ता भुट्टो का नाम शरीफ के साथ,
मेरी आप आप ना डालें, मेरी बात करने दें मुझे। जिस वक्त 58 2B के फैसले जब मार्शल लॉज को अदालत ने वैलिडेट किया था, तो आप आज कैमरे में देख के कह सकती हैं वो तमाम फैसले ठीक थे?
लेकिन उस वक्त आपके को तो मतलब मियाँ साहब को तो ठीक लगता है।
अगर मियां साहब गलत भी थे उस वक्त तो क्या आइए, तो फिर अगर आप तारीख के अंदर ये फैसला दे रही हैं और एक और एक फैसला तो हम रकम कर रहे हैं, आ, जो फैसला आ चुका है उस पर बात ना करें, वो कितना आप आप ये बताइए, तो मुझे ये बताइए कि वो
हम्म ठीक, बिल्कुल नहीं, तारीख तो अपना फैसला दे रही है ना, तो आप लोग तारीख पे छोड़ दें। हम्म हम्म नहीं कर सकते, हक है आपके पास तो हक है इस बात का, बिल्कुल ठीक है।
और ये गालम गलोच का हक है।
कितना वो कितना अरसा है, वो कितना अरसा है जिसके बाद आप समझती हैं कि आप बात कर सकते हैं। आप ये चाहती हैं कि चले जाएं, उसके बाद कोई वक्त बता देना कि साढ़े पांच साल, नौ पांच साल नौ महीने बात नहीं कर सकते इस फैसले पे, फिर बात कर सकते हैं। फैसला आ चुका है, वो तमाम चीजें जो है हम अदालत अवाम के सामने पेश कर रहे हैं, आपको नहीं पसंद आप मत सुने, जिन्हें पसंद है वो सुन
सही है, ये बात ये
हाय
रही हैं,
बात तो दुरुस्त है
हाय उस
और जो
शफकत साहब।
यूथ पर, हाय उस
देखिए देखिए देखिए
और जो
यूथ पशेमा
बात ये बात ये
और जो जो ये
का।
मैं ये नहीं कह रही कल को अगर कल को अगर Imran Khan साहब नाअहल हो जाते हैं तो आपके ख्याल में ये दुरुस्त
कर रहे हैं वो किस तरह हुई है, वो कैसे ठीक है?
मैं आपको ये कह रहा हूँ, मैं आपको ये कह रहा हूँ, देखें मैं नहीं देखें मैं ये कह रहा हूँ कि पहली तो बात मैंने आपको पहले कह दिया कि अगर Imran Khan साहब के खिलाफ खिलाफ फैसला आता है जो कि जिसके ज़ीरो चांसेस हैं, हम।
होगा? क्या ये दुरुस्त तरीकाकार है कि पाकिस्तान की सियासत, मैं ये अदालत पे नहीं सवाल उठा रही, आप लोग क्या कहेंगे, मैं ये सवाल उठा रही। ठीक
दूसरी बात, अगर आप पाकिस्तान का आइन मानते हैं और पाकिस्तान का आइनी इदारा है सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट को सुबह से लेकर शाम तक आप बुरा भला कहते रहते हैं, फैसले को क्रिटिसाइज नहीं करते, कोर्ट को क्रिटिसाइज करते हैं, कहते हैं कि जी पहले फैसला हो चुका था, फैसला बाद में सुनाया गया।
ठीक,
अगर इस किस्म की आप बातें करते हैं फिर आप अदारों बाकी अदारों को
फिर Imran Khan साहब ने जो जो अदालत थी उसके मुतल्लिक ये तल्ख कलामी क्यों की जिस पे तौहीन अदालत हुई?
अच्छा, इसका मतलब इमरान ने की तो आप आप जो कर रहे हैं वो सही है,
नहीं, मैं पूछ रहा हूं,
अच्छा
ये इक्विवेलेंस है।
जवाब तो पता चले ना,
हाँ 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 हाँ
हाँ, क्या क्या
जवाब तो पता चले। सिर्फ इन्हें हक
गबोल साहब,
कि अब अब
है,
ये ये ये
मैं सिर्फ मैंने खराबी नहीं की, किसी और बच्चे ने भी की है।
सिर्फ पीटीआई के लिए। हाँ, वो यानी हमारा बिल्ला बिल्ला और इनका बिल्ला टॉमी।
दो गलत दो गलत एक सही तो नहीं कर सकते ना,
नहीं, मगर ठीक, बिल्ला तो
गलत है, गलत
है सही है,
टॉमी हुआ ना
है,
ठीक
कि इनकी खैर है, कोई बात ना करे, इनके ये कर सकते हैं, आधा घंटा प्रोग्राम हो सकता है कि हम क्यों सख्त कलामी कर रहे हैं, लेकिन इन पे बात नहीं हो सकती।
ठीक, नहीं नहीं बिल्कुल, हम तो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट पे हमला किया, हम तो
तो फिर ये क्या, तो फिर क्यों ना हम बात करें?
अब वो तो,
कह रहे हैं, हमने तो सवाल उठाया उनके ऊपर कि आपने
अगर ये हमारे सामने टीवी हमारे
लेकिन आपको चाहिए
किया, आपने पीटीवी पे हमला किया।
सामने, अगर नहीं, आपकी बात नहीं कर रहा, अगर हम टी हम रोज बैठे, आपने क्या किया वो
तो सुबह शाम जो आप लगे रहते हैं, तबर्रे कर रहे हैं, जजेस के बारे में बातें कर रहे हैं, जजेस को
ठीक ठीक,
तबर्रा नहीं था जो
बुरा भला कह रहे हैं,
अच्छा गबो
आपने किया था वो क्या था?
जजेस को बुरा
अगर हमने
मैं मैं
भला कह रहे हैं,
तबर्रा किया है,
गबोल साहब गबोल साहब आप
कोई खुदा का खौफ करें।
आप भी खुदा का खौफ करें।
थोड़ा अब देखें कराची के ऊपर बात सुन लें। कराची के अंदर जो बातें हो रही हैं, जिस तरह की एमक्यूएम के अंदर डिवाइड और जिस तरह से हुआ है, इस्टेब्लिशमेंट पे इल्ज़ाम, सियासतदानों पे इल्ज़ाम था, फिर कोर्ट पे इल्ज़ाम, अब इस्टेब्लिशमेंट पे इल्ज़ाम, फिर फौज, यानी सारे के सारे इदारों के ऊपर इल्ज़ाम तराशी शुरू हो गई है। इससे मुल्क को कितना नुकसान होगा गबोल साहब? किसी सियासी जमात को इसका अंदाज़ा है?
नहीं, कराची में तो बहुत बड़ा ड्रामा रचाया गया और मैं समझता हूँ कि कराची के अंदर जो ये बात पैदा हुए कि मुस्तफ़ा कमाल ख़ुद कह रहा है कि हमें और फ़ारूक सत्तार को जो है आ, मिलाया गया और ख़ुद इस्टेब्लिशमेंट को का ज़िक्र करना, मैं समझता हूँ कि हम ख़ुद अपने ही हाथों से अपने मुल्क के जब बदनाम करते हैं और उसका रिपरकशन होता है, रिएक्शन आता है, फिर हम बैठ कर रोते हैं।
हम्म हम्म
मतलब नहीं कि कोई इस्टेब्लिशमेंट ने रिएक्शन की है, जुडिशरी कुछ करता है तो कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने की है।
<laughs> गबोल साहब, आपने फौरन एक जुमला बोल के ना आपने उसको करेक्ट कर दिया है कि इसका मतलब ये नहीं है कि रिएक्शन आता है।
हाँ।
<laughs> सर आपके सामने है सियासी जमातें जो जवाब दे रही है।
<laughs>
जी, जवाबुल जवाब चल रहा है।
हाँ, तो मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, दो चीज़ें हुई है, दो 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 चीज़ें मैं समझता हूँ, मैं मिलाता हूँ कि एक तो वो डॉन लीक्स के प्राइम मिनिस्टर हाउस से प्लांट हुआ, उस दिन ही मैंने कह दिया था टॉक शोज़ में कि नवाज शरीफ की हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं।
हाँ। हम्म
फिर मुस्तफ़ा कुरैशी ने, आ, ये क्या नाम है इसका, मुस्तफ़ा कमाल ने जो स्टेटमेंट दी है, <laughs> मुस्तफ़ा कमाल ने जो स्टेटमेंट दी है, और मैं समझता हूँ कि ये नादानी में बात की है या जानबूझ के बात की है।
मुस्तफ़ा कुरैशी, मैं कहा जान के ही आपने कहा है मुस्तफ़ा कुरैशी। <laughs> हाँ। हाँ।
अब कम से कम ये होगा कि पीएसपी और फारूक सत्तार की जो है राय वो जुदा, जो मैं कहता था कि ये एक हो जाएंगे और मुशर्रफ साहब लीड करेंगे, अब मुशर्रफ साहब ने भी हाथ निकाल लिया इनसे कि आप लोग इमेच्योर पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
हम्म
यानी अम्मी जान कहती थी कि वो जो फारूक सत्तार के जो सेंटेंस मशहूर है कि अम्मी जान ने कहा कि आप इस्तीफ़ा वापस ले, तो इसलिए मैं वापस आया हूँ। और मुस्तफ़ा कमाल कहता है कि आठ महीने से हमारी मीटिंग्स जो है वो कराई जा रही हैं। तो ये चीज़ें नहीं होना चाहिए।
हाँ,
हम अपने हाथों से खुद अपने इदारों को बदनाम कर रहे हैं और कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो अपने इदारों को बदनाम खुद करती है।
तो ये इसका ये ये तो इसका तो मतलब ये कि इस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट अब सब कंफर्म कर रहे हैं किसी ना किसी तरीके से इल्ज़ाम। तो कल डीजी रेंजर्स ने खैर तफसील से जवाब भी दिया, इल्ज़ामात लगा रहे, एग्जैक्टली जवाब भी दिया, जवाब देना पड़ा उनको, सबको इल्ज़ामात की उसके अंदर ले, ले आए।
इल्ज़ामात गलत बात है। हाँ।
सियासतदान क्या कर रहे हैं सर?
मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा ख्याल, इसलिए रोज़ शहादतें हो रही हैं, जो जिस हालत जंग में हम इस वक्त हैं,
हम्म हम्म
ट्राइबल एरिया क्या, बलूचिस्तान क्या, मतलब लिटरली हम हालत जंग में। और कुछ हमारे तबक़ात ऐसे हैं जिनकी दिल को ठंडक उस वक्त पहुंचती है कि जब को फ़ौज को बुरा भला कहा जाए।
हम्म
जब तक फ़ौज को किसी तरह खुदा ना खास्ता उसकी तहज़ीक ना की जाए, उनको चैन नहीं आता, उनको आराम नहीं आता।
हम्म
मुझे बड़ा अफसोस होता है। जो जेन्युइन क्रिटिसिज्म है बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन करें। अब सुप्रीम कोर्ट हो गया, आर्म फोर्सेस हो गए, आर्म फोर्सेस हो, ताली दो हाथों से बजती है, लेकिन आप अपने अपने गरेबान में भी तो झांक के देखें ना, अपने गरेबान आपका अपना किरदार क्या है।
देखिए सर, ताली तो दो हाथों से बजती है ना। हम्म हम्म
आप किसी पे उंगली को उठाने से पहले, मैं तो कह रहा हूँ पहले खुद एहतसाब ही करें।
सही बात है डॉक्टर साहब।
आप दूसरों पे उंगली उठा रहे हैं, अपने अंदर नहीं देख रहे।
ये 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 क्यों हो रहा है? ये हुकूमत कमज़ोर हो, रिट कमज़ोर हो, ये जैसे अभी धरनों की बात की, एक गलती हुई थी वो सही हो गई, आज कोर्ट ने 241 के ऊपर आप फैसला भी सुनाया है, उन्होंने सस्पेंड कर दिया। वैसे मुझे अभी तक समझ नहीं आई कि उन्होंने सस्पेंड किया क्या है। एक क्योस नहीं लग रहा आपको अफरा तफरी?
देखिए, पहली बात तो ये है कि मुझे तो समझ नहीं आई कि पीएसपी ने जो जिस तरह भी पैदा हुई वो हम सबको मालूम है, उसने इस्टेब्लिशमेंट को क्यों इस तरह सरे बाज़ार बेचा, कुछ समझ नहीं आई। इस तरह तो किसी ने आज तक बात नहीं की जिस तरह बाहर निकल के बात की है। इससे पहले किसी जमात ने इस तरह बात नहीं की कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हमारे साथ जोड़ तोड़ कर रही थी, हमें मिला रही थी, हमें जोड़ रही थी आठ महीने से। और उसका फिर इजहार जिस तरह फ़ारूक सत्तार साहब ने भी जो उसका जवाब दिया उसके अंदर ज़ेर लब उन्होंने कुछ इनकार नहीं किया क्या मिलाया किसने नहीं मिलाया। वो एक ने कहा मुझे इसने उन इन इन्होंने फरमाइश की थी तो ये बात हुई, उसने कहा नहीं ये कर रहे थे। मगर बड़ी अजीब सी एक सूरत हाल है जिससे लग ऐसा रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है सियासी तौर पे कि लगता है पीएसपी के ऊपर से जो इस्टेब्लिशमेंट का जो एतमाद ख़त्म हो गया है जिसकी वजह से पीएसपी चीखी है।
हम्म
वरना मुझे ये बात समझ नहीं आती कि पीएसपी इस तरह बाहर निकल के क्यों इस तरह का बयानिया जो है वो।
डेस्परेशन आपको लग रही है। हम्म उनकी डेस्परेशन में पाकिस्तान के कौमी इदारे के ऊपर तो वो इल्ज़ामात आ गए ना, मतलब वो कितना मर्जी जो भी किया जाए वो तो इल्ज़ामात तो अपनी जगह पे हो गए।
देखें, दूसरी बात ये ना कि अगर आप इसको देखें एम क्यू एम को देखें तो आप पहले देखें एम क्यू एम किस तरह बनी, फिर देखें एम क्यू एम हकीकत हकीकी कैसे बनी, फिर दोबारा कैसे हुई, फिर वो अलहदा कैसे हुए, फिर वो जुड़े कैसे, फिर पी एस पी कैसे बनी।
ठीक।
तो वहाँ पे इनकी अपनी भी अंदरूनी जो एक एक डायनामिक है वो बड़ी अजीब सी डायनामिक है जो 10-20 साल से से चल रही है।
हम्म हुकूमत का भी तो कोई काम बनता है ना
नहीं, हुकूमत का किसी की सियासत में कि दो जमातें कैसे इकट्ठे हों, उनको क्या मीडिएट करे, हुकूमत का तो इसमें कोई काम नहीं।
नहीं सर, पॉलिटिकल पार्टीज को एक वफाकी हुकूमत जिसके साथ एमक्यूएम का बहुत अच्छा ताल्लुक है, हाँ।
नहीं देखिए ना, सिंध जो है, सिंध की कल हमने तो जमहूरियत के अंदर वो जो बहुत बड़ा आइनी एक बहरान पैदा हो रहा था, वो सिंध की हुकूमत, के पी की हुकूमत, सब हुकूमतों ने मिलकर उसको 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 दूर किया है।
हम्म और बाय the way वहां पे केपी की गवर्नमेंट ने कोई कबल अज़ वक्त इंतखाबात की बात नहीं की।
नहीं कहा, बिल्कुल नहीं कहा, ना ना पुराने सेंसस
नहीं नहीं नहीं
परवेज खटक साहब ने, हाँ
की बात की है।
मेरे थोड़ा थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो।
और दूसरी दूसरी बात वो जी वो ज़रूर कर दीजिएगा।
जी, टाइम बिल्कुल खत्म हो गया जी,
और तो दूसरी बात बात जो अहम है वो ये है कि जो बात आप अंदर कर रहे हैं एक यकसुई के साथ एक ही बात करें।
सही, ठीक जी जी।
मैंने थोड़ा सा टॉपिक बदल दिया है क्योंकि मेरे ख्याल में आप मौका देना चाहते,
परवेज खटक साहब का जरूर एक वन लाइन में सर अगर हो सके।
नहीं देखिए, बात यह है कि हमने तो नहीं, मैंने तो कहा, हमने शुरू से ये कहा था कि हम तो सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी और और एम क्यू एम को कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए तो हमने कहा कि हम इसको सपोर्ट करेंगे।
हम्म जी। हम्म हम्म
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम ये नहीं कहते कि अर्ली इलेक्शन का ऑप्शन,
तो
मगर वो कैसे होंगे
मैं उसका रीज़न बताता हूँ, उसका बता देता हूँ ना।
गबोल साहब आप क्या सही ठीक, हाँ,
मैं तो ये इलेक्शन कमीशन की ये तावील मानता ही नहीं हूँ कि छः महीने लगेंगे ये काम करते हुए।
यानी उनके पास वक्त है, वो आराम
नहीं नहीं, वो
तो फिर क्या करें, फिर
से कर सकते हैं।
अभी अभी से काम शुरू कर दो,
बताएं ना इलेक्शन कैसे होंगे?
फिर
Let's say let's
दो तीन महीने में हो
हल्का बंदी के
say
दो
बगैर तो इलेक्शन नहीं हो।
कैसे होंगे
तीन महीने में हो सकती
अच्छा, वो
हल्का बंदियों के बगैर?
है, दो तीन महीने में हो सकती है।
कह रहे हैं दो तीन महीने में हो सकते, तो तीन महीने पहले इलेक्शंस कराने का फायदा क्या होगा
तीन महीने तो
अभी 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 अगर अभी शुरू कर दे तो मार्च में इलेक्शन हो
गबोल साहब? क्यों? हाँ, महीने पहले क्या क्या फायदा होगा गबोल साहब?
मैं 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 इतना कहूँ कि अर्ली इलेक्शन बोलने वाले लोग जो हैं वो ये सोच लें कि आप अर्ली इलेक्शन की बात कर रहे हैं, मैं तो इलेक्शन मुझे नज़र ही नहीं आ रहे हैं, मैं तो डिलेड इलेक्शन देख रहा हूँ।
हाँ
और रीज़न बहुत अच्छा इनके पास अब आ गया है कि हल्का बंदी और सेंसस के मुताबिक ये कानून कहता है कि हल्का बंदियाँ होंगी सेंसस के मुताबिक, और सेंसस पे कोई भी पार्टी मुत्तफिक नहीं है।
जी, वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आ रही है,
ये एक नया झगड़ा शुरू हो जाएगा सेंसस के
नहीं, अब तो हो गई ना इत्तेफाक, अब तो कल
अब
ऊपर।
मुराद
लेकिन
तो हो गया ना
अली शाह साहब ने भी इत्तेफाक कर लिया।
लेकिन लेकिन ये जो नई बात हो रही है इलेक्शन करवाए जाएं, इसके ज़रिए अबूरी हुकूमत को तूल मिलेगा, क्योंकि अगर ऐसा होगा, हल्का बंदियां नहीं
हाँ हाँ,
भाई, दो तीन महीने में हो।
हुई होंगी, एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट
तो फिर उसके ठीक, और
ओहो
आएगी जिसको
उसी को
नहीं नहीं, ये गलत कह
सूट करती है वो उसको सपोर्ट कर
सुप्रीम कोर्ट जो है वो
रहे हैं, ये
रहा है।
आपके कल अली जफर साहब ने हमारे शो पे कहा कि वो फिर उसको
गलत कह रहे हैं।
एग्जैक्टली, मैं यही बात
सुप्रीम कोर्ट
हम हम क्वेश्चन करते
कर रहा हूँ।
अच्छा, गबोल साहब कह रहे हैं कि मैं एग्री करता हूं इनके साथ।
हैं, मैं क्वेश्चन करता हूँ इलेक्शन कमीशन के, मैं समझता हूँ कि ये जो काम है डिलिमिटेशन का नया, ये अब अगर लॉ पास हो जाता है तो ये दो तीन महीने में हो सकता है,
हम्म ठीक, हाँ ठीक। और पीटीआई चाहती है कि सिस्टम को बचाना है तो कबल अज वक्त इंतखाबात।
उसका एक नहीं नहीं ऐसा नहीं है, उसका एक तरीका कार है। और कल बाकायदा इनके चीफ मिनिस्टर के सामने उन्होंने बताया है वो पूरा प्रोसेस कि ये हल्का बंदियां कितनी देर में होंगी, चार से पाँच इस पे वो मान के गए हैं
वैसे
मतलब अब अगर अभी शुरू हो तो मार्च तक हो सकती है,
कल चीफ मिनिस्टर इनके।
लेकिन तीन महीने से फायदा क्या होगा? मुझे तो यही समझ में नहीं आ रही कि पीटीआई तीन महीने
इसलिए कि गवर्नमेंट तो है नहीं।
अबूरी हुकूमत अबूरी
ना, गवर्नमेंट
पहले क्यों चाहिए?
हुकूमत टेक्नोक्रेटिक आएगी, उसको तूल
गवर्नमेंट है कोई
वो
मिलेगा, ये
नहीं, गवर्नमेंट
तो उनके फायदे में तो नहीं
फायदा होगा।
गवर्नमेंट है नहीं, हम तो
होगा सर।
पता नहीं कुछ फायदा
अच्छा,
हम तो
होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
फायदा
मेरा ख्याल है यही सबसे अहम।
टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट को लंबा करेगा।
हाँ, कौन करेगा?
जो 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 भी जो
जो करेगा।
आ, अच्छा अच्छा, जरा देख लीजिए, फिर
उस वक्त देखें, जब हल्का नहीं नहीं देख लीजिए, जब
अच्छा अच्छा,
इल्जाम लगा रहे,
हल, जब हल्का
ठीक है, ठीक।
फिर इल्जाम लगा रहे, फिर इल्जाम लगा
नहीं, जब हल्का बंदी नहीं
नहीं, ये
रहे,
हुई होगी, ये ठीक बात है,
सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार मौजूद है, ये
फिर
मुख्तियार मौजूद,
इख्तियार मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के पास कि वो करे।
इल्जाम लगा रहे।
ये तो ये ये
Two two to one is article two to one is very clear.
जब हल्का बंदी हुई नहीं होगी तो इलेक्शन ये किस बुनियाद पे करवाना चाहते हैं?
अच्छा चले, ये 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 तो आने वाले दिनों में पता चलेगा कि होता क्या है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज अब इस बात के ऊपर हैं कि बर वक्त इलेक्शन होने चाहिए। पीटीआई बजिद है और बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि पीटीआई की इस जिद को ये समझा जाए कि अगर सिस्टम बचाना है तो इलेक्शन को कबल अज वक्त नहीं, गलत है।
नहीं नहीं, ये ये गलत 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 बात कर रहे हैं।
अच्छा चले ठीक है, इसमें बहस करेंगे और, लेकिन गुफ्तगू आपने सुनी, Faisla Aap Ka.